Welcome back, आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है Author Akshat Gupta, जिन्होंने एक बहुत ही बेस्ट सेलिंग बुक लिखी है जिसका नाम है the hidden Hindu. The hidden Hindu एक तीन बुक पार्ट और तीन पार्ट की किताब है, तीन पार्ट की बुक सीरीज़ है, जिसमें उन्होंने Immortals की बात करी गई है। वो Immortals जो हिंदू समाज और हिंदू संस्कृति से निकल के आते हैं और जो जिन्हें माना जाता है कि वो आज भी अमर हैं, जैसे कि परशुराम, अश्वत्थामा, Hanuman ji, ऐसे और भी बहुत सारे Immortals जिनको बुनकर, जिनको लेकर उन्होंने कुछ कैरेक्टर्स लिखे हैं और उनके कैरेक्टर्स के अराउंड उन्होंने स्टोरी बुनी है और उस स्टोरी से उन्होंने तीन किताब या तीन पार्ट की बुक सीरीज़ बनाई है, जिसमें दो पार्ट आ चुके हैं और तीसरा पार्ट अप्रैल में आएगा। उनकी इसी best selling the hidden Hindu किताब को लेकर धोनी प्रोडक्शन हाउस ने मूवी बनाने का सोचा है। उन्होंने उसके राइट्स खरीदे और मूवी बना रहे हैं। दूसरा, उन्होंने टी सीरीज़ के साथ भी बहुत सारा काम किया है। टी सीरीज़ के लिए उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट पे काम, जैसे कि लिरिक्स राइटिंग करी है, सॉन्ग स्क्रिप्ट राइटिंग करी है, सॉन्ग्स लिखे हैं बहुत सारे। और भी कैसे उनकी लाइफ में बदलाव आया कि वो एक रेस्टोरेंट चेन चलाते थे, उससे कहाँ वो Author बनने का सोचा, कैसे उन्होंने Author बनने का सोचा, किस टफ टाइम में, किस टफ सिचुएशन से वो जूझ रहे थे, जिस पल उन्होंने ये कहानी सोची, कैसे उन्हें ये कहानी या कैसे उन्हें इस इस सब्जेक्ट का इस सब्जेक्ट के बारे में इंटरेस्ट जगा, वही सब जाना है। और उनकी इंटरेक्शन धोनी धोनी साहब के साथ, धोनी प्रोडक्शन हाउस में कैसे उनकी कहानी को सेलेक्ट किया गया और कैसे टी सीरीज़ में उन्हें सबसे पहला काम मिला। बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें हुई हैं आज और पूरी वीडियो ज़रूर देखना। तो खाने से ही बात करें तो आपकी फेवरेट फेवरेट डिश क्या है, या फेवरेट ऐसी कौन सी मिठाई की बात कर लेते हैं पहले, कौन सी मिठाई पसंद है?
यार मैं ना इन मामलों में बहुत ज़्यादा देसी हूँ।
अच्छा,
हाँ, बहुत ज़्यादा देसी हूँ, मतलब मुझे जलेबी बहुत पसंद है, इमरती बहुत पसंद है, गुलाब जामुन और वो जो स, जिसका सबसे ज़्यादा मज़ाक उड़ता है दिवाली के समय, सोन पापड़ी मुझे बहुत और अ, बेसन का लड्डू मुझे बहुत अच्छा लगता है।
सोन पापड़ी। <laughs> क्या बात है।
तो सब मतलब लोकल लोकल वाली चीज़ें।
सारी, हाँ, काजू बर्फी मिस कर दिया आपने।
नहीं, मैं काजू बर्फी नहीं पसंद करता हूँ यार।
अरे अरे
मैं अ, हाँ, मतलब वो ड्राई फ्रूट, ये एक्सपेंसिव ड्राई फ्रूट के टेस्ट बड्स अब तक मेरे डेवलप ही नहीं हो पाए, मुझे नहीं पसंद आता।
<laughs> अच्छा, ठीक है, बढ़िया। तो मैं आपकी मैं नॉवल पढ़ी है, नॉवल कह लो, बुक कह लो, मैं तो देखो पढ़ाई इतना बुक्स में ना इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हूँ नहीं, मैंने अपनी कॉलेज की किताबें पढ़ ली, मुझे लगता है कि हो गया मेरा। <laughs> तो बाकी अब मैं अब जैसे कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग या साइंस फिक्शन से रिलेटेड कुछ मिलता है ना, तो मैं सोचता हूँ कि पढ़ी जाए। तो मुझे पता चला, मेरे फ्रेंड ने रिकमेंड करी, फिर मैंने Podcast पे भी देखा, आप, आप बियर बाइसेप पर आए थे, वहाँ पर आपने बात करी, तो मुझे लगा कि यार ये तो कुछ सब्जेक्ट है जो पढ़ना चाहिए।
हम्म।
और The Hidden Hindu करके मैंने चलो एक्सपेरिमेंट करते हैं, मैंने बुक उठाई तो उसको आपने ऐसा लिखा है कि जैसे मूवी चल रही है, character character by character fold हो रहे हैं, मतलब अनफोल्ड हो रहे हैं और जैसे नीचे से कैम अगर मैं इसको मूवी के हिसाब से देखूँगा, जैसे कैमरा किसी कैरेक्टर पे जाता है, किसी बंदे पे जाता है, फिर उसके कैरेक्टरिस्टिक्स आपने डिफाइन कर रखे हैं कि ये बंदा ऐसा दिखता है, ये दिखता है। तो मैंने कहा ये आपको भी मूवी का शौक होगा, शायद आपने ये मूवी की तरह ही लिखी है अ, बुक, तो आपका क्या प्रोसेस रहा था उसके पीछे?
जी। जी। देखिए राहुल, एक तो I have absolutely no formal training of writing. मैं एक बहुत छोटे से गांव कस्बे से आता हूँ जिसका नाम अंबिकापुर है, डिस्ट्रिक्ट सरगुजा, छत्तीसगढ़। तो और मेरी कोई फॉर्मल ट्रेनिंग ना ना स्क्रीन राइटिंग में है, मेरे पास छः फिल्में हैं अभी, और ना बुक राइटिंग में है, मेरे पास ये तीन बुक्स की ट्रिलॉजी है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर छोटे से गांव से निकल के बिना फॉर्मल ट्रेनिंग के मैं कर सकता हूँ, तो सब कोई कर सकता है, हर कोई कर सकता है। अ, और हाँ, फिल्में देखने का बहुत शौक था, और क्योंकि फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं आती थी, कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं थी, इसलिए मुझे जो, जो मुझे एंगेज कर रहा था, जो मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा था, मैंने उसको उस तौर पे लिख दिया है। आपके मेरे बीच में एक और कॉमन चीज़ है राहुल, कि मुझे भी अपने स्कूल और कॉलेज के बुक्स पढ़ने के बाद लगा था कि अब पढ़ना लिखना हो गया, पर here we are, I am writing the Hidden Hindu and you are reading it.
<laughs> या
तो बस वो मुझे वो टॉपिक इंट्रीग किया, और मुझे जैसा जैसा मेरा विजुअलाइजेशन होता गया यार, मैं वैसा वैसा लिखता गया। मुझे कई लोग ये कहते हैं, कुछ लोग तारीफ के तौर पे, कुछ लोग क्रिटिसिज्म के तौर पे कि ये तो बुक फॉर्मेट है ही नहीं, ये तो फिल्म के तौर पे लिखी गई। भाई अगर मेरी लिखी चीज में आप उसको विजुअलाइज कर पा रहे हैं तो मेरा राइटिंग सद गया है,
और क्या, बिल्कुल
बस मैं खुश हूँ।
सही बात है। और जब आपने पहला पहला ड्राफ्ट, कितने ड्राफ्ट में बनी है ये बुक? पहला ड्राफ्ट, दूसरा ड्राफ्ट?
जी, ये बहुत ड्राफ्ट्स बना है राहुल, क्योंकि छह साल का वक्त लगा है मुझे ये तीन किताब खत्म करने में।
अच्छा।
तो इसमें समय बहुत ज़्यादा दिया गया है और बहुत इत्मीनान से दिया गया है, बिना जल्दबाजी के। तो कई बार क्या होता है कि हम कोशिश करते हैं अपने कैरेक्टर्स को ड्राइव करने के, लेकिन जब आप उसको समय देते हैं ना, जब आप उस कैरेक्टर को खुद डेवलप होने देते हैं, तो फिर कैरेक्टर खुद बताने लग जाता है कि इस सिचुएशन में ये कैरेक्टर कैसे बिहेव करेगा।
अच्छा।
तो क्या होता है कि आपकी छाप, आप तो एक ही है ना, तो अगर आप पुश करेंगे सारे कैरेक्टर्स को तो सारे कैरेक्टर्स आपके जैसा बिहेव करेंगे।
बिल्कुल।
और तब राइटिंग में ये होने लग जाता है कि हाँ यार, कैरेक्टर के नाम तो अलग-अलग हैं, लेकिन सब एक जैसे ही काम कर रहे हैं, सब एक ही जैसा बात कर रहे हैं, सब एक ही जैसा बिहेव कर रहे हैं।
हम्म।
उसके लिए वक्त देना पड़ता है। तो एक ड्राफ्ट लिखे, नहीं पसंद आया, धीरे से फिर कुछ और किए, कभी गाड़ी में जाते हुए कहीं कुछ सोचते हुए एक कुछ नई बात याद आ गई, अरे ये तो इंटरेस्टिंग है।
हम्म।
कुछ यूट्यूब में देख रहे हैं, कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ एक ऐसी चीज लगी कि अरे ये तो कहानी में ऐड होगा तो और अच्छा हो जाएगा। तो बड़े आराम से धीरे धीरे एक एक करके कैरेक्टर्स डेवलप हुए।
और समय लगा है इसीलिए वो आप लोगों को पसंद भी आ रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं, पसंद का तो मतलब उसका तो कोई ठिकाना ही नहीं है। जहाँ भी मिल- जिससे भी पूछो, जो भी साइंस फ़िक्शन का फ़ैन है और जिसको नॉवल मतलब जिसको ऐसी नॉवल पढ़नी है जिसमें कुछ ना कुछ चलता रहे, दिमाग हमेशा एंगेज रहे, तो उसके लिए तो बेस्ट नॉवल है ये।
जी।
और उसके अलावा अगर आपसे पूछूँ मैं ये कि देखो इस आपकी नॉवल के ना दो एस्पेक्ट है। एक तो है कि Hinduism मतलब हमने उसको थोड़ा टच किया है, अ, थोड़ा क्या पूरा ही टच किया है कि अपना <laughs> मर्ज कर दिया आपने, दो वर्ल्ड को मिला दिया एक साथ। तो ये जो मॉडर्न वर्ल्ड था, जो मॉडर्न कैरेक्टर आप लाए हो और पुराने पुराने कैरेक्टर्स की भी रिसर्च और मॉडर्न कैरेक्टर की भी रिसर्च, वो कैसे आपने कैरेक्टर डिज़ाइन कैसे किया, कैरेक्टर डिफाइन कैसे करे?
जी। तो अभी आपके कुछ ऐसे भी लिसनर्स सूनर और लेटर होंगे राहुल, जिनको पता नहीं होगा कि The Hidden Hindu की कहानी क्या है।
हम्म। ट्रू।
तो मैं ना दो लाइन में पहले ना, ताकि जो लोग, जो लोग मुझको नहीं जानते हैं, जिन्होंने किताब नहीं पढ़ी, वो भी कनेक्ट कर पाए कि हम किस संदर्भ में बात कर रहे हैं, किस रेफरेंस में वी आर डिस्कसिंग थिंग्स, है ना।
Sure, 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 sure. बिल्कुल।
तो दोस्तों एक, एक आदमी पकड़ में आया है 2020 में, जो ये कह रहा है कि मैं, मेरा नाम एक्स वाई जी है, वो मैं आपको स्पॉइलर कुछ नहीं देने वाला हूँ। मेरा नाम एक्स वाई जी है और मैं सतयुग से देवभूमि भारत में हूँ, ना मैं मरता हूँ ना मेरी उम्र बढ़ती, मेरी उम्र ठहर गई है। मैं चारों युगों का हिस्सा रह चुका हूँ, मैं रामायण का हिस्सा भी रहा हूँ और Mahabharata का भी, मैं राम से भी मिला हूँ और कृष्ण से भी, और मैं वो आठवां चिरंजीवी हूँ जिसके बारे में दुनिया ने अब तक सुना नहीं है, और मैं ढूंढ रहा हूँ उन सातों चिरंजीवी को जिनके बारे में हम थोड़ा बहुत जानते हैं। ये मैं आपको बहुत शॉर्ट में वन लाइनर दे रहा हूँ। अब इसके अंदर वो रामायण में कौन सा पात्र था, Mahabharata में कौन सा पात्र था, हिस्ट्री में कौन सा पात्र था, ये आप लोगों पे छोड़ता हूँ, जब आप पढ़ेंगे तो आपको मजा आएगा। हाँ राहुल, आपका सवाल क्या था?
तो जो कैरेक्टर, क्योंकि इसके अलावा भी उस इन Immortals के अलावा भी आपके पास कैरेक्टर्स हैं, तो वो कैरेक्टर्स पहले तो सोचना, और हम सोचते भी वही चीज़ें हैं जो हमको थोड़ा बहुत हमको हिंट होता है उनके बारे में, ऐसा मुझे लगता है।
जी। जी। करेक्ट।
तो आपने वो कैरेक्टर मॉडर्न लाइफ के कैरेक्टर कैसे डिज़ाइन किए, और फिर ये स्पिरिचुअल या Hinduism साइड से जो कैरेक्टर उठाए Immortals, उनके कैरेक्टर डिज़ाइन में कैसे आप गए कि अच्छा मेरे को ये ये एस्पेक्ट दिखाना है इनका, ऐसे ऐसे दिखाना है। तो पहले हम मॉडर्न की बात कर लेते हैं।
देखिए, हाँ, तो एज मॉडर्न तो देखिए सबसे पहले यहाँ से निकला राहुल कि मेरे जो, मेरे जो सुपुत्र है, मेरा जो बेटा है वो अभी 14 साल का है, और विडंबना है, आयरनी है, पैथस है, अनफॉर्चुनेट हूँ मैं कि मैं अपने बेटे से मिल नहीं पाता हूँ, मतलब मुझे अलाउ नहीं है अपने बेटे से मिलना।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो आ, मैं उनसे पिछले 7 साल से मिला नहीं। जब वो मेरे पास से ले गए गए थे, मुझसे दूर किए गए थे, तब वो 6.5 साल के थे।
तो मुझे ये समझ में आया कि अ, अभी के जो जनरेशन है ना, उनको Marvel series, Iron Man, Spiderman, Superman सब पता है।
हम्म।
उनका बिना मास्क के क्या नाम है, उनका विद मास्क क्या नाम है, उनका उ-, उस कैरेक्टर को प्ले करने वाले का रियल नेम क्या है, जो अभी तक फिल्मों में नहीं दिखाया गया ना, वो भी उनको पता है।
सब पता है।
लेकिन हमारा कल्चर जो है, जिसके हम सब हिस्सा हैं, उनको वो बहुत बेसिक चीजें नहीं पता है। जैसे मैं कई बार ऐसा होता है कि मैं किसी से पूछता हूँ कि, अ, सात चिरंजीवी, तो दशावतार के नाम बोलने लग जाते हैं।
हम्म।
मैं बोलता हूँ दशावतार, तो उनको लगता है दशानन तो रावण का नाम है, तो मैं बोलता हूँ दशानन अलग है, दशावतार अलग है। बहुत बेसिक चीजें हैं ये, एबीसीडी है, नहीं पता रहता है। तो मुझे लगा कि यार हमारा जनरेशन जितना मॉडर्न हो रहा है, हमको पहले कुछ मॉडर्न कैरेक्टर्स जोड़ने पड़ेंगे कहानी में, ताकि अभी के पढ़ने वाले पहले उन्हीं से कनेक्ट करेंगे। अभी का पढ़ने वाला पहले साइंटिस्ट से कनेक्ट करेगा, पहले डॉक्टर से कनेक्ट करेगा, पहले साइकेट्रिस्ट से कनेक्ट करेगा, पहले, अ, जो हमारी कैरेक्टर एलएसडी है, हैकर, उससे कनेक्ट करेगा। अगर उससे कनेक्ट हो गया और वो लोग नहीं मान रहे हैं कि ये एक इमॉर्टल है जो इनके पास पकड़ में आ गया, तो जैसे जैसे ये मॉडर्न कैरेक्टर्स उसको नहीं मानेंगे तो मेरा रीडर भी नहीं मानेगा, और जैसे जैसे ये मॉडर्न कैरेक्टर्स को विश्वास होने लग जाएगा, मेरा रीडर उनसे कनेक्ट होके कहानी में उतरेगा, डायरेक्ट नहीं उतरेगा।
हम्म।
ये सोच के ये तीन चार कैरेक्टर्स बने, क्योंकि ह-, हर किसी के हाथ में कंप्यूटर है, डॉक्टर शब्द हर किसी को मालूम है, साइंटिस्ट अनगिनत बच्चे बनना चाहते हैं, तो ये वो लोग हैं that we look up to, this is what we want to.
hmm.
तो when you connect those dots with today's generation then it becomes easier. मतलब वो, वो झूला होता है ना स्लाइड वाला, तो वो स्लाइड कैसा ऐसा ऐसा होता है ना, जिग जैग जिग जैग होता है।
हम्म।
तो वो जिग जैग स्लाइड बनाने की कोशिश हुई थी कि इनको मजा भी आता रहे और ये बहुत आराम से मेरी कहानी में उतर जाए,
हम्म। बिल्कुल।
तो वो काम कर गया।
हाँ, और जो हमारे Immortals हैं, फिर आपने Immortals को लेकर क्या रिसर्च करी, कैसे ये बेसिकली तलाश कैसे किया कि पहले मैं इसको इंट्रोड्यूस करूँगा, फिर मैं इसको इंट्रोड्यूस करूँगा, क्योंकि हमारे तो ये सारे के सारे परशुराम, अश्वत्थामा और जो वेद व्या-, वेद व्यास जी है, शायद मुझे सारे पूरी तरह से याद नहीं है, पर जो हमने आठवां जो हमें बताया वो मैं स्पॉइलर नहीं देना चाहता, लेकिन मैंने पढ़ लिया है तो आठ, आठों पता है मुझे।
जी जी मैं बता
वो भी बड़े खतरनाक बंदे हैं, दूर जो Mahabharata के टाइम में रोल प्ले किया है उन्होंने इतना अच्छा कि खैर उसके अलावा जो भी हमारे तो परशुराम जैसे और अपने ये, अ, भीष्म पितामह, भीष्म पितामह, तो इस, इस टाइप के कैरेक्टर नहीं, भीष्म पितामह हमारे इमॉर्टल नहीं है ना शायद, इमॉर्टल नहीं है वो तो Mahabharata में उनका वो हो गया था बेचारे, स्वर्गवास हो गया था। तो जो परशुराम जैसे कैरेक्टर, तो आपने ये कैसे अलाइन कैसे किया कि मैं पहले इस कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करूंगा, फिर इस कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करूंगा, ऐसे अनफोल्ड करूंगा इन सबको, या फिर कुछ इनके रिसर्च कैसे करे, क्या थे आपके सोर्सेज?
और हम्म।
देखिए अ, ये ना राहुल सब कुछ इन सात चिरंजीवियों के बारे में लिखा है, लेकिन एक जगह पे कंपाइल्ड नहीं है।
हम्म।
कुछ कहीं है, कुछ कहीं है, कुछ इंटरनेट में है, कुछ किताबों में है, कुछ रीजनल स्टोरीज में है, you know मतलब अश्वत्थामा एक स्टेट में कुछ अलग है, दूसरे स्टेट में कुछ अलग है, उनकी किंवदंतियां जो बोलते हैं एनेक्डोट स्टोरीज, वो अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग है।
बिल्कुल। हम्म।
तो सुनते देखते तो हर कोई रहते हैं, लेकिन आपको जिस चीज में, जैसे अगर आपको शायरी में Interest होगा ना, तो अभी रील्स देखते देखते ना आप शायरियां याद करना शुरू करेंगे कि ये बढ़िया है, वो बढ़िया है, या किसी एक की शायरी अच्छी लगती है तो आप, आप उसको सुनते हैं बार बार, है ना।
हम्म।
तो मेरा पर्सनल लेवल पे Interest इस पे बहुत रहा है।
बिल्कुल।
उसका कारण ये है कि मेरे जो माता पिता हैं वो उस समय आज से पचास साल पहले के लव मैरिड कपल हैं।
ऑसम।
हाँ, और वो बड़े अलग-अलग सोच के लोग हैं, जिसके कारण हम लोग बड़े, हम लोगों को सवाल पूछने की बड़ी छूट मिली हुई है परिवार के अंदर। हम तर्क वितर्क बहुत अच्छा करते हैं।
हम्म।
कैसे करते हैं? हमारी माँ है ब्राह्मण, तो वो बोलती थी बचपन से सात चिरंजीवी होते हैं जो मरते नहीं, अमर है। हमारे पिताजी लगभग लगभग एथिस्ट हैं,
ओके।
तो वो बोलते थे अच्छा तो दिखते क्यों नहीं है, कहाँ है? तो ये जो सवाल है ना कि अगर हैं तो दिखते क्यों नहीं, कहाँ है, that brought this story in my head कि अगर मैं मानता हूं कि हैं चिरंजीवी, लेकिन आपको और मुझे दिखते नहीं है, है ना। तो वो इसलिए हो सकता है वो हमारे आंखों के सामने होते होंगे, शर्ट पैंट पहन के हमारे बीच से निकल रहे होंगे, एक बुजुर्ग आदमी चल रहा होगा जो परशुराम होगा, पर आप जाके कभी ये पूछे नहीं कि hello uncle, my name is Akshat Gupta, what is your name, क्योंकि ये झूठ भी नहीं बोलते हैं, तो ये हाथ पकड़ के बोल देते हैं hi my name is Parshuram,
हम्म। Okay,
है ना। तो परशु, परशुराम या वेद नाम तो बहुत कॉमन है ना,
राइट। परशु तो फिर भी नहीं है, बट वेट तो है।
कि वेद तो है, है ना।
हाँ।
तो वो शायद हम उनसे पूछते नहीं है, हम अपने मोबाइल में ज्यादा बिजी रहते हैं, तो वो शायद ट्रेन में, बस में हमारे साथ सफर कर चुके होंगे, बस हमको पता नहीं होगा।
हाँ। हम्म। बिल्कुल।
तो वैसे मेरी कहानी में मैंने गढ़नी शुरू की। और रही बात कि इन सात लोगों का सीक्वेंसिंग मैं किस बेसिस पे कर रहा हूँ, बेसिस ऐसा सच कुछ है नहीं। मुझे ऐसा लगा कि, अ, कनेक्ट करने के लिए जो ज्यादा, जैसे जिसको सात चिरंजीवियों का नाम नहीं पता होता ना, वो भी एक दो नाम तो बता देता है। उसमें जो पहला नाम होता है ना, वो अश्वत्थामा होता है।
हाँ।
फर्स्ट नेम कि हाँ सात हैं, एक तो अश्वत्थामा है, और फिर सोचने लग जाता है
Hanuman ji भी हमारे एक।
Hanuman ji भी हमारे, तो वो सब होगा कहानी में आगे।
हाँ।
तो मुझे लगा कि अश्वत्थामा का, और आप जब आपने बुक पढ़ी हुई है तो वो जिक्र भी कर देता है ना कि मैं उसको ढूंढ रहा हूँ।
तो फिर अब वो धीरे-धीरे कल्मिनेट, जब आप इतना वक्त लगा के लिखते हैं ना, तो आपको पता होता है कि आपको, आ, आपको हीरो का इंट्रोडक्शन कैसे करना है, विलेन का इंट्रोडक्शन कैसे करना है, कौन किस सीन में स्क्रीन पे उतरेगा, किस डायलॉग के साथ उतरेगा।
हाँ। बिल्कुल। नहीं, ये Knowledge ये Knowledge अच्छा आपने ये इकट्ठी कैसे करी? मतलब इसमें टाइम लग, लगेगा टाइम लगेगा ढूँढने में कि ये इसके बारे में ये डिटेल निकालता हूँ मैं या फिर हर एक कैरेक्टर का या फिर हर एक जो भी हमारे Immortals हैं इनको एक-एक को पकड़ के आपने कितना टाइम लगाया होगा एक-एक कैरेक्टर को और सबसे ज़्यादा किस पे टाइम लगाया होगा?
राहुल, 3 साल में ग्रेजुएशन हो जाता है, 5 साल में पोस्ट ग्रेजुएशन हो जाता है, मैंने 6 साल लगाया है, तो आप समझ लो कि क्या-क्या किया होगा।
हाँ। <chuckles> हाँ। इसको तो ज़रूरत थी ना फिर, बिल्कुल ज़रूरत थी इसको तो।
<laughs> तो मुझे जब जहाँ से जिस भी व्यक्ति से, जिस भी किताब से, जिस भी इंटरनेट के साइट से, जिस भी पंडित जी से, जिस भी किसी और किताब से जो इंफॉर्मेशन मिल पाया और जो मुझे लगा कि it is adding on to my story, making it better,
हाँ। ठीक और आपका पर्सनल फ़ेवरेट कौन-सा है इमॉर्टल है?
वो आपके आगे वाले पार्ट में आएगा। मैं अभी उसका जिक्र करके, अ, वो नहीं करना चाहता,
फिर भी फिर भी मतलब आप हिंट दे दो। ऐसे पहेली में बता दो ब बंदे अपने आप अन डिकोड कर लेंगे।
इसीलिए तो नहीं बता रहा भाई।
<laughs> ठीक है, चलिए मत
7 में से अगर मैं आपको एक के बारे में बताऊंगा तो डिकोड करना तो फिर मैं सीधे ही बता दूंगा।
हाँ। <chuckles> हाँ, वो <chuckles> वो भी है। चलिए अ, मेरे पास अ, चलो आपके बचपन में चलते हैं ना अब क्योंकि आपने बचपन का ज़िक्र खुद किया कि आपके मदर के साथ आपका ऐसा बॉन्ड था कि वो ऐसे तो नहीं कि Immortals का ज़िक्र ऐसे कर देती होंगी वो, कुछ ना कुछ टोंट मारती होंगी या कुछ ना कुछ ज़िक्र किसी सब्जेक्ट पे चलता होगा, किसी बात पे चलता होगा, किसी टॉपिक पे चलता होगा।
जी।
तो आपको बचपन में किस किस तरह से आपका बचपन गुज़रा है और जैसे आपने बताया पेरेंट्स ये बहुत ये मेरे को नहीं पता था कि आपके पेरेंट्स की अ, लव मैरिज थी उस टाइम पर, तो उसके बारे में भी टच अपॉन करेंगे कुछ बत बताइए आप पहले पेरेंट्स के बैकग्राउंड फिर आप अपना बचपन बताइए।
जी। जी। हाँ, तो देखिए मेरा बचपन, हम होटल बैकग्राउंड से आते हैं। I am the third generation of my family into hospitality, hotel industry, खाना खिलाना, खुद भी खाना खिलाना, तो हम शौक के लोग हैं।
हुँ। हुँ।
और अ, हमारी परवरिश बहुत रिच कल्चर में हुई है, पैसे से भी ठीक-ठाक ही रहे हैं। तो मॉम डैड क्योंकि उस समय के लव मैरिड रहे हैं, तो ना उन लोगों के बीच में बड़े हेल्दी डिस्कशंस होते थे, लेकिन डिस्कशंस में एक फॉर द टॉपिक होता था, एक अगेंस्ट द टॉपिक होता था। जैसे मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग एग्जांपल देता हूँ, कल ही मैंने किसी से बताया ये बात।
हुँ।
वास्तुशास्त्र समझते हैं ना आप?
बिल्कुल।
हाँ, तो वास्तु का जो सबसे बेसिक एक अ, जो जो पार्ट होता है जिसको हर कोई जो नहीं भी जानता वो भी फॉलो कर लेता है, वो ये है कि आपने अगर कोई प्लॉट खरीदा उस पर आप कोई कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो साउथ में पानी नहीं होना चाहिए, गड्ढा और पानी साउथ में नहीं होना चाहिए, और वजन मतलब कंस्ट्रक्शन नॉर्थ में नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो हमारे डैड एक होटल बनाने के लिए एक बड़ा सा प्लॉट लिए थे, उस पर होटल बन रहा था। तो पूरा जब बन के आया लेआउट उसका, तो वो वैसे ही था कि साउथ में गड्ढा और पूरे होटल का टंकी था, अंडरग्राउंड टंकी, और नॉर्थ में पूरा होटल खड़ा कर दिया था सत्ताईस कमरे का।
हम्म। हम्म।
पर अभी वो पन्नों पे आया था, तो अब वो बनना शुरू होना था। तो माँ ने समझाया, वो नहीं माने। उन्होंने बोला नहीं नहीं, वो इसका फेसिंग ये रहेगा तो खिड़कियों से व्यू बेटर आएगा, एक्स वाई जी। वो होटल बन गया, दो तीन साल हालत खराब, चल ही नहीं रहा है, बड़ा परेशान, सब सब डाल दिया था और बहुत परेशान थे। हम छोटे थे, हम I think I was in class seventh और एट्थ, तो उतना पुराना बात कर रहा हूँ। तो एक दिन ना एक बाबा आए, बिल्कुल चलते हुए घुसाए अंदर, और आए और मेरे डैड बड़े परेशान बैठे हुए थे और हम गर्मी की छुट्टी में आए। तो वो बाबा आके बोले कि बच्चा ये तेरा होटल कभी नहीं चलेगा। अब जो आदमी सब कुछ डाल के बैठा है मेहनत करके, उसको उसको कितना बुरा लगेगा। बोले ये चल ही नहीं सकता, ये होटल कभी चल ही नहीं सकता, ये यहाँ धंधा चल ही नहीं सकता।
बिल्कुल।
तो बोले क्यों? तो बोले क्योंकि साउथ में तुमने गड्ढा और पानी कर रखा है और नॉर्थ में तुमने बना रखा। अब डैडी मेरे फादर का पारा चढ़ गया। तो उन्होंने गुस्से से बोला कि पंडित जी कौन से देश में रहते हैं आप? तो वो चौंक गए कि अरे कैसा सवाल है, बोले भारत में ही रहते हैं ना?
हम्म।
बोले हाँ हम भारत में ही रहते हैं। तो उन्होंने बोला कि दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा महासागर जो है ना, दूसरा सबसे बड़ा गड्ढा, वो भारत के साउथ में है, और दुनिया का सबसे भार, सबसे भारी चीज जो है ना वो भारत के नॉर्थ में हिमालय पर्वत। तो पूरे भारत का ही तुम्हारे हिसाब से तो वास्तु गलत है, तो मैं एक, एक एकड़ का वास्तु सुधार के क्या कमाल कर लूंगा। That hit me very badly because that was logical
True.
कि यार अगर ऐसे बोलोगे और आप बोलते हो कि पूरा देश एक परिवार है, तो फिर तो पूरे परिवार का वास्तु, तो हमको तो कभी डेवलपमेंट होना ही नहीं चाहिए, लेकिन हम डेवलप कर रहे हैं ना।
हाँ। बिल्कुल।
तो फिर मेरा उस बात से भरोसा थोड़ा सा डगमगा गया। तो ऐसा नहीं है कि मैं मैं नास्तिक हूँ, लेकिन मैं अंधविश्वासी नहीं हूँ। आप मेरे को लॉजिक समझाएंगे तो मैं मान लूंगा, पर आप मेरे को सिर्फ ये बोलेंगे कि देखो थर्सडे को नाखून मत काटो, वो भी मैं मानूंगा, लेकिन आपको बताना पड़ेगा कि नाखून क्यों मत काटो। शनिवार को लोहा मत खरीदो, ठीक है नहीं खरीदेंगे, पर आपको मुझे समझाना पड़ेगा कि लोहा क्यों मत खरीदो।
हम्म।
तो हमारी परवरिश कुछ इस टाइप से हुई है। फिर हम अंबिकापुर क्लास सिक्स में मैं फेल हो गया, पढ़ाई में बहुत ही घोंचू था।
कैसे ये फेल की कहानी क्या रही, क्यों हुए फेल? मजा नहीं आ रहा था पढ़ाई में या फिर?
हाँ, मैं I have never enjoyed studies, never.
कोई कोई हाँ।
हाँ, मैं राइटर हूँ, पर मैं, मुझे, मुझे, मुझे हिस्ट्री का शौक था, लेकिन ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, ज्योग्राफी नहीं।
कौन कौन-सा सबसे बेकार सब्जेक्ट लगता था कि यार ये तो हटा ही दो?
फिजिक्स। मुझे साइंस और मैथ्स बहुत बहुत तकलीफ दिया है, मैं I hate them. वो अगर, वो अगर, वो अगर ह्यूमन फॉर्म में होते तो मैं उनसे कभी दोस्ती नहीं करता।
और ड्राइंग ड्राइंग पसंद था? <laughs> सही बात है। और ड्राइंग क्रिएटिव फील्ड कैसे लगता था आपको क्रिएटिव?
क्रिएटिव फील्ड यार राहुल, मुझे बहुत देर से पता चला कि मैं क्रिएटिव हूँ। Till the age of 33 in 2014 मैं अपने रेस्टोरेंट्स रन कर रहा था।
हुँ।
तब तक मुझे पता ही नहीं था कि मैं, म-, मेरे में कुछ और भी है या मैं ऐसा कुछ कर सकता हूँ। फिर 2014 में एक बहुत खराब, अ, फेज आया जिसमें मैंने सुसाइड अटेम्प्ट किया।
हाँ, उसको उसको वैसे आ- आराम से डिस्कस करेंगे क्योंकि तो अब बचपन में ही चलते हैं दोबारा क्योंकि ये मेरे पास है इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्योंकि टू थाउजेंड फोर्टीन एक बहुत बड़ा चैप्टर है आपकी लाइफ का और उस चैप्टर में बहुत चीज़ें हो रही हैं और आपने भी बहुत सीखा है, आपने भी बहुत चीज़ें खोई हैं और कुछ मिला, बहुत कुछ मिला है, बहुत कुछ से अ, बहुत कुछ से सीखा है, तो वही सब वो सब हम डिस्कस करेंगे।
अच्छा, ठीक है। जी, जी। जी। ठीक है, तो वापस चलते हैं। तो छठी में मैं फेल हो गया और जब फेल हो गया तब समझ में आया कि या तो जूनियर मेरे क्लासमेट बनेंगे और मेरे क्लासमेट सीनियर बन के मेरे को छेड़ेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो रोना गाना मचा, इस वजह से मुझे हॉस्टल में डाल दिया गया रायपुर।
अच्छा।
तो पहली बार मैं अंबिकापुर कस्बे से निकल के रायपुर पहुंचा और रायपुर तब तक, Raipur was not the capital of Chhattisgarh, क्योंकि एमपी और छत्तीसगढ़ एक था उस समय।
हम्म।
तो रायपुर के एक हॉस्टल में पढ़े।
ये किस किस टाइम की बात होगी, कौन सा ईयर चल रहा होगा?
ये दोस्त मैं क्लास सेवेंथ में था यार, तो I think 1994, I don't know, 3-4 में भी।
मैं तो जब जस्ट पैदा ही हुआ होऊँगा, 1993 का बॉर्न है मेरा।
हाँ, हाँ। हाँ, तो बस जब आप पैदा हो रहे थे तब हमको घर से भगा दिया गया था।
<laughs> ठीक है।
तो मैं वहां पहुंचा, फिर वहां नए दोस्त बने, नए टीचर्स मिले। आ, 6 से 10 तक पढ़ाई थोड़ी बेटर हो गई क्योंकि मार पड़ती थी वहाँ, माता पिता से दूर थे, तो जब न-, नंबर खराब आते थे तो वार्डन धो देते थे अच्छे से। तो फिर थोड़ा सा चाहे मार के डर से या थोड़ी खुद समझ आ गई कि नहीं यार कुछ करना है करके, तो क्लास 10 तक पढ़ाई वढ़ाई में ठीक हो गया। फिर 10th में उस स्कूल, उस हॉस्टल में, अ, अ, वो यूनिटी के चक्कर में बड़ी बुरी मारपीट हो गई सीनियर्स। फिर हम बहुत पिटे, पहले सीनियर से पिटे, फिर टीचर से पिटे, फिर हमको स्कूल से रेस्टिकेट कर दिया गया।
हम्म, ओफो, ओके।
हाँ, तो लेकिन 10th का वो बोर्ड का फॉर्म भरा चुका था तो वो वापस नहीं हो सकता था थैंकफुली। तो बोर्ड देने का परमिशन मिला उसके बाद, लेकिन बोले तुमको नहीं रख सकते, भाग जाओ यहाँ से।
हम्म,
तो वहां से निकाल दिए गए। तो फिर वहां से भेजा गया इंदौर।
इंदौर में अ, एक इंदौर पब्लिक स्कूल है, आईपीएस शॉर्ट फॉर्म है उसका। तो वहाँ पे हमारा एडमिशन हुआ। और 11th-12th इतना क्रूशियल ईयर होता है और मैं कई बार टॉक शोज़ में बोलता हूँ कि अ, वो इतना क्रूशियल ईयर होता है और उसमें एक चीज़ ज़रूर होती है कि आपको किसी ना किसी लड़की से प्यार हो जाता है।
<chuckles> सही बात है।
जब आपको सबसे ज़्यादा ध्यान पढ़ाई में देना 11th और 12th में ही होता है।
हुँ।
तो हम आपसे अछूते थोड़ी ना हैं।
बिल्कुल।
तो हमको भी हो गया प्यार।
हुँ।
तो फिर चला एक दौर चला प्यार-मोहब्बत।
सेम सेम क्लास में ही या फिर किसी और
जी, जी, नहीं, नहीं, वो मेरी क्लास में ही थी।
हाँ।
तो मेरा उनसे अफेयर चला साढ़े 5 साल, फिर मेरी उनसे शादी हो गई। अ, साढ़े 21-22 साल में हमने उनसे शादी कर ली।
क्या बात है!
फिर वो शादी चली लंबी और उसके बाद फिर साल आया 2014।
14 हाँ।
जी, तो अ, ऐसी कुछ कहानी रही है। तो हाँ, अंबिकापुर से रायपुर, रायपुर से इंदौर और अब फाइनली मुंबई। फिलहाल जब हम बात कर रहे हैं तो मैं बैंगलोर आया हुआ हूँ बुक के प्रमोशंस के लिए।
हुँ। बिल्कुल और कॉलेज कॉलेज में आपने कुछ
जी, कॉलेज में मैं ईमानदार रहा इस रिश्ते के प्रति। हम लोग अलग-अलग कॉलेज में थे लेकिन अ, मेरा ग्रेजुएशन है बीबीए में।
अच्छा।
फिर 1 साल मेरा मैं मुंबई में था फॉर होटल मैनेजमेंट डिप्लोमा क्योंकि ये पता था कि चलाना तो होटल ही है।
अच्छा। तो अभी तक कुछ हाँ, अभी तक कुछ ऐसा लगा नहीं आपको कि मैं क्रिएटिव फ़ील्ड में जाऊँगा या मुझे एक्टिंग करनी है या मुझे अ, बुक राइटिंग करनी है, कुछ भी ऐसा कुछ कर रहा था कोई आस-पास?
तो इस 4 साल हुँ। नहीं यार, नेवर क्योंकि बचपन से ना अ, मॉम-डैड ने ही समझाया था कि बेटा आप हमारे परिवार के बड़े बेटे हो।
अच्छा।
तो ये 2 जनरेशंस की जो धरोहर है, जो लीगेसी है, you have to hold the baton.
हुँ।
तो हमारे दिमाग में भी खुशी-खुशी मतलब अ, कोई उसपे अ, रिटेलिएशन नहीं था मेरी तरफ से, कि मैं ऐसा क्यों?
हुँ।
मेरे को बचपन से ये मालूम था कि मेरे को करना यही है यार। बाप-दादा अच्छा खूब काम किए हैं, 2 जनरेशंस का एक्सपीरियंस है, मालूम है स्टाफ कैसे हैंडल करना है, मालूम है टेस्ट कैसे लाना है, मालूम है होटल कैसे बनाना है, मालूम है ब प्यार से बैठा के खिलाना कैसे है।
हुँ।
तो ये था कि करना तो यही है, तो ऐसा नहीं कि मुझमें शायद होगा, लेकिन मैंने कभी एक्सप्लोर करने की कोशिश ही नहीं।
बिल्कुल, आप अपने दोस्तों में बैठते होंगे तो बहुत अच्छी कहानियाँ सुनाते होंगे, ऐसा होता था कि आप बहुत अच्छी मंडली लगा पाते थे?
जी, मैं मुझे मैं गाना भी ठीक-ठाक गा लेता हूँ और तो दोस्त यार कह देते थे उस समय भी कोई सुना दे तो कभी शायरी, कभी गाने, कभी किस्से कहानियाँ और हॉस्टल में भूतों की कहानी बहुत चलती है।
हाँ। <chuckles> हाँ।
बहुत चलती है। मतलब हर हॉस्टल के पीछे ना कब्रिस्तान वो वो हॉस्टल कब्रिस्तान के ऊपर बना होता है।
बिल्कुल। <chuckles> बिल्कुल।
पता नहीं क्यों?
और हॉस्टल में कोई ऐसा एक आध बंदा भी होता है जिसको पॉइंट आउट कर देते हैं कि यार ये इसका कुछ गड़बड़ है मामला, क्योंकि हाँ ये <laughs> ऐसा जैसे कोई अगर पूजा रात में, हमारे एक आर्किटेक्चर ब्लॉक में एक बच्चा था, वो रात में अगरबत्ती जला लेता था, होगा उसका कुछ रूम का उसको अरोमा वरोमा करना होगा, तो उसको कह दिया कि पता नहीं रात में इसे क्या चक्कर होता है, रात में क्यों अगरबत्ती लगाता है ये, पता नहीं भूतों को बुलाएगा क्या करेगा, ऐसे उसको ब्लैक मैजिक करेगा क्या करेगा।
है ना? हाँ, ये पोजेस्ड है। हाँ। ब्लैक मैजिक।
तो रहता है हॉस्टल में, तो बड़ी मस्त लाइफ रहती है हॉस्टल की।
Right, right.
अच्छा, फिर अब तब आपकी लाइफ में सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा था, क्योंकि फ्यूचर प्लान भी डिसाइडेड था कि देखो साहब मुझे तो पता है, दिख रहा है बिजनेस है, होटल अपने घर का ही होटल है, हम पैसे की भी कोई दिक्कत नहीं है और प्यार भी चल ही रहा है साइड में लाइफ में। तो Immortals, अ, जब मतलब ये सब्जेक्ट तो ब-, आप ये कैसे, आपको कैसे लगा, इसकी ज़रूरत कैसे महसूस हुई जब 2014 में चलते हैं, अब 2011-12 में सिचुएशंस कैसी बिगड़ने लगी थी, क्योंकि एकदम तो 2014 में जाके एकदम तो होगा नहीं ना एंड।
नहीं। धीरे-धीरे ही बिगड़ा।
तो ये आप, हाँ, तो शुरुआत क्या हुई थी, फिर आपको भी, अ, जब ऐसा हो रहा था फिर आपने रिकलेक्ट कैसे किया, तो वो उस, उस दौर की तरफ चलेंगे, लेकिन थोड़ा धीरे धीरे, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, ऐसे जल्दी नहीं निकालेंगे हम।
तो अ, सब अच्छा ही था, अच्छा सब अच्छा चल रहा था। फिर सो, मेरी मैरिज को एट एंड हाफ इयर्स हो गए थे। मेरा एक बहुत प्यारा सा बेटा है, आ, वो उस समय साढ़े छः साल के थे, अब चौदह साल के हो गए हैं। और आयरनी ये है कि मुझे उनसे मिलने नहीं दिया जाता है, मैं मिल नहीं पाता उनसे। इस बात का अभी भी मलाल और दुख है, लेकिन मैंने उस वीकनेस को अपनी बहुत अच्छी स्ट्रेंथ बना रखी है, क्योंकि मैं अब जितनी भी मेहनत कर रहा हूँ, जितना भी मैं नाम कर रहा हूँ, वो मैं इसीलिए कर रहा हूँ कि he should feel proud of me. My parents are very proud of me. मेरी सेकेंड मैरिज है, my wife is very happy and proud of me. तो 2014 में कुछ ऐसा हुआ कि हम लोगों का रिलेशनशिप धीरे-धीरे ख़राब हो रहा था और 2014 तक बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। सो वन फाइन डे मेरी एक्स वाइफ जो हैं अब, उन्होंने मेरे बेटे को लिया और कुछ और कह के घर से चली गई। हमको पता नहीं था कि वो जा रही। वो जाने के बाद हमको पता चला कि वो वापस नहीं आ रही। फिर अ, मेरा जो डिवोर्स का टाइम रहा है राहुल, वो बहुत अगली रहा है, बहुत ख़राब रहा है। तो जब ये सब हुआ और गलत कुछ केसेस डाले जा रहे थे, ये लॉयर्स का काम होता है, उनका उनका काम ही है, कांट हेल्प that. तो और हर कोई चाहता है ना कि उनके क्लाइंट का केस स्ट्रांग बने, तो वो अगर देखिए दो ही चीज़ हो सकता है मेरे ऊपर उठने का, या तो मैं एक्चुअली ऊपर उठ जाऊं या मैं नीचे दूसरे सामने वाले को नीचे गिरा दूं।
हम्म।
तो आसान काम सामने वाले को नीचे गिराना होता है।
तो केसेस भी ऐसे ही चलते हैं जैसे पूरी दुनिया चलती है। तो उसमें जब ये सब हो रहा था और अचानक से सब कुछ बिखर गया था, तो मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में गया और एक रात मैंने I try to end up my life, मैंने सुसाइड अटेम्प्ट किया। सुनने वाले please don't try that at home. I am not proud of what I did, पर मैं बहुत फ्रेजाइल हो गया था उस समय। और तो मैं 5 दिन हॉस्पिटल में था और डॉक्टर्स श्योर नहीं थे कि मुझे बचा पाएंगे कि नहीं। 5 दिन बाद जब मैं बचा और मैं वापस घर आया तो अब मुझे ऐसा लगता है कि वो शख्स जो अस्पताल पहुंचा था और वो जो अस्पताल से निकल के आया, वो दो अलग-अलग लोग। अब उस 4-5 दिन जब मैं अपने कॉन्शियस लेवल में नहीं था, तब मेरे साथ क्या हुआ मुझे पता नहीं। पर जब मैं उठा तो एक ये थॉट था, एक ये कहानी थी जो मैं लिखना चाहता था अपने बेटे के लिए। और सडनली वो अ, 5 रेस्टोरेंट से 6 करना है, 6 रेस्टोरेंट से 60 रेस्टोरेंट करना है और बड़ा चेन करना है, वो वाला जो एक बहुत बड़ा ड्रीम था जिसको मैं कई साल से जी रहा था, वो सडनली कोलैप्स हो गया था। मतलब अब, अब और आगे बढ़ने की इच्छा भी नहीं थी, और पैसे कमाना है, और महंगी गाड़ी खरीदना है, और बड़ा घर करना है, सब जा चुका था। तो एकदम वो जो वैराग्य नहीं बोलते हैं कि मोह माया से परे, तो वैसा हो गया था कुछ। तो उस हालत में जो मतलब दिस बुक, ये, ये, ये भारत की सबसे नई बेस्ट सेलर बुक है in a record breaking time of five minute, five months. तो इतने कम समय में आमतौर पे कोई book debutant first time author के नहीं बनते हैं। तो मुझे लगता है कि, अ, उस इन सब की तैयारी तब से हो रही थी और फिर थोड़ा भगवान साथ दिए, उनको लगा होगा कि यार इसके साथ थोड़ा ज़्यादा गलत हो गया है, तो चलो थोड़ा बहुत ठीक कर देते हैं। तो फिर ये मैं अचानक से वो सब छोड़ के और मैं टोटल इसको लिखने बैठा था। And I was initially I started writing it for my son. मुझे लगा था कि थोड़े समय में समझा बुझा के मैं वापस लाऊंगा और मैं अपने बेटे को बताऊंगा कि देखिए आप जब नहीं थे तो मैं, this is how I was missing you,
हम्म।
मैं आपके नहीं होने पे आपके साथ ऐसे वक्त बिताता था।
सही बात।
आ, अब मैं पूरे देश को कहानी सुना पा रहा हूँ और मैं अभी भी इंतजार कर रहा हूँ कि मैं अपने बेटे को कहानी सुना सकूँ। पर मैं बहुत पेशेंट भी हूँ और मैं बहुत होपफुल भी हूँ, बहुत पॉजिटिव हूँ अब कि वो दिन ज़्यादा दूर नहीं है।
डेफिनेटली। हम्म। वो आपको अक्की अक्की बुलाते थे?
और जी, वो उनके लिए पापा और डैडी का जो सिनोनिम था, क्या हिंदी में क्या बोलते हैं, आ, पर्यायवाची।
हम्म। हम्म। पर्यायवाची, हाँ।
जी, तो उनके लिए डैडी, पापा, बाबूजी, डैड, ये सब का जो पर्यायवाची था, जो सिनोनिम था, वो था अक्की।
हम्म।
तो उनको कुछ चाहिए होता था तो वो ऐसा आता था कि अक्की आप मेरे लिए ये ले आइएगा।
सही।
तो उनको यही मालूम था कि अक्की मतलब डैड।
हुँ। आपके घर में भी बुलाते होंगे ना आपको शायद अक्की बुलाते होंगे?
नहीं, वो इकलौते थे जो मुझे अक्की बुलाते थे, बाकी कोई नहीं बुलाता।
अच्छा, अच्छा। बढ़िया। और उन्होंने उस दौरान शायद कुछ ड्राइंग वग़ैरह भी करी थी, एक ज़िक्र है आपका कि अ, कुछ अ, व्हाइट पेपर्स से लेकर कुछ था, क्या है वो? व्हाइट पेपर पे कुछ हुँ।
वो असल में हुआ ये था कि मेरा जो घर था इंदौर में, वो शहर से थोड़ा-सा बाहर था।
हुँ।
बहुत बड़ा मेंशन था मेरा तो, शहर के अंदर ना होते हुए एक पहाड़ के ऊपर था, बहुत खूबसूरत सा आशियाना। अ, और वहाँ पे आस-पास स्टेशनरी शॉप्स और बाकी अ, रोज़मर्रा की चीज़ें बहुत आराम से नहीं मिलती थी।
हुँ।
अब बच्चे क्या होते हैं ना कि वो एक पेज में एक स्टार बनाते हैं और पन्ना पलट देते हैं, छोटे हैं।
हुँ।
तो वो 14-15 पन्ने का तो एक ड्राइंग कॉपी होता है।
बिल्कुल।
वो हर रोज़ खत्म हो जाता है। तो उन्होंने मुझसे हर दूसरे-तीसरे दिन बोलते थे कि मेरी ड्राइंग कॉपी खत्म हो गई, एक और ले आइए। तो मैं रोज़ काम पे जाता था अपने रेस्टोरेंट्स तो कभी किसी को बोल के मँगवा लिया, कभी रास्ते में रुक के ले लिया, कभी ड्राइवर को बोल दिया, जाओ।
हुँ।
इ इस बार जब उन्होंने बोला तो मैंने बोला हाँ, मैं ले आऊँगा। मैं थोड़ा-सा परेशान भी था, फाइनेंशियल ट्रबल्स भी थे, थोड़ा अ, दूसरी चीज़ों में उलझा हुआ था। तो कई बार होता है ना कि आप अपने बच्चे की छोटी-सी चीज़ है तो उतना सीरियसली लेते नहीं हैं।
हुँ।
तो मैं अ, 2-3 दिन तक मैं ला नहीं पाया और वो मेरे से पूछते थे लाए? और मैं बोलता था कि अ, ओह शिट भूल गया, कल पक्का, कल पक्का। और जिस रोज़ मैं उनके लिए तो मैंने इस बार सोचा कि एक काम करता हूँ, रोज़ एक ले जाके देता हूँ, हर दूसरे दिन। फिर वो बोलते हैं। तो मैंने 1 डज़न पूरा एक वो बंडल बँधा रहता है, स्टेशनरी शॉप्स के पास।
हुँ।
तो मैंने बोला पूरा 1 डज़न दे दो यार। कि बार-बार नहीं लाना पड़ेगा, उसको मेरे वजह से वेट नहीं करना पड़ेगा। और मैं जिस रोज़ वो पूरा डज़न लेके पहुँचा उनके लिए, तब मुझे पता चला कि वो मेरे पास से जा चुके।
हुँ।
तो मैं वो दे नहीं पाया उनको। मेरे को बहुत दुःख है इस बात का।
वही ना। बिल्कुल।
मैं उनको दे नहीं पाया।
हुँ।
तो मैंने इस किताब का जो पहला मैन्युस्क्रिप्ट है, जो मैंने हाथ से लिखा था, वो मैंने उन ड्राइंग कॉपीज़ में लिखा था।
हुँ, हुँ। अच्छा।
तो वो रखा हुआ था ना, तो मुझे देख के इतना इतनी टीस मचती थी कि यार इतनी छोटी चीज़ माँगा वो मैं दे नहीं पाया उसको।
हुँ।
तो मैं उसको खोल के खुद लिखने लग गया।
हुँ।
तो आज भी मेरा जो इस किताब का जो इतना मेरे को नाम दे रहा है इस किताब का जो फर्स्ट मैन्युस्क्रिप्ट है वो उनकी ड्राइंग कॉपीज़ में लिखा हुआ है और वो मैं अभी तक उनके लिए सँभाल के रखा।
हुँ। बिल्कुल। बहुत ही अ, इमोशनल सब्जेक्ट है। सॉरी अगर मैंने आपको उस अ, ख़्याल को दोबारा जीने के लिए मजबूर किया हो पर
नहीं यार अ, जीते रहना चाहिए, अपने लोगों को याद करते रहना चाहिए।
बिल्कुल।
कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा मैं थोड़ा इसको वो करना चाहूँगा, इस माहौल को थोड़ा थो दोबारा से फन के ट्रैक पे लेके जाना चाहूँगा।
चलो।
आपके कौन से दोस्त हैं जो आपको सबसे ज़्यादा परेशान करते हैं? और ऐसे मतलब खुला बिहेवियर है कि अरे वो फ़ोन करेगा तो सीधा ऐसा कौन-सा दोस्त है जो सीधा फ़ोन करेगा और अनफ़िल्टर्ड बात करेगा कि अरे अभी भी अनफ़िल्टर्ड बात करेगा इतने
जी।
अ, मेरा मेरा अब एक ही दोस्त है, उसका नाम ऋषि है, ऋषि अरोड़ा, इंदौर में है वो।
मशहूर हो जाने के बाद? हुँ। हुँ।
क्या होता है ना कि मैं पहले भी कहीं-कहीं कहा हूँ कि जो बुरा वक़्त आता है ना your bad times, your worst times are your best filters.
हुँ।
छँटनी बहुत अच्छा करता है बुरा वक़्त।
सही बात है।
क्योंकि अच्छे वो एक म म मज़ाक वाली एक कहावत है कि सब पूछेंगे आप कैसे हैं, जब तक आपकी जेब में पैसे हैं। है ना?
सही बात है।
तो अ, जब ऐसा कुछ समय बिगड़ता है ना तब आपको अ, आपके सच्चे लोग कौन हैं, असल में आपके लोग कौन हैं, आपको तब पता चलता है।
हुँ।
ऐसे आप पलट के देखोगे ना तो आपके पीछे भीड़ दिखेगी।
हुँ।
पर जब बुरा समय आके सामने खड़ा होता है और आप पलटते हो ना तो आपके हाथ में उँगलियाँ ज़्यादा होती हैं, लोग कम होते हैं। ये जीवन की सच्चाई है।
सही बात है। हुँ।
मैं मैं मेरे से मुझसे अब नए दोस्त नहीं बनते।
हुँ।
वो वक़्त गया। जो एकलौता दोस्त मेरा साथ मेरे बुरे वक़्त में नहीं छोड़ा है, मैं for the rest of my life I will I will be indebted to him.
हुँ।
मैं कृतज्ञ ही रहूँगा उनके लिए और वो वो मेरे से बिल्कुल जब फ़ोन करते हैं तो वो बिल्कुल अनफ़िल्टर्ड बात करते हैं और उनकी शुरुआत और उनका अंत दोनों वैसा होता है जैसे कॉलेज के 2 लोग you know मतलब बहुत ही खराब टाइप के 2 दोस्त।
हाँ, बिल्कुल। <chuckles> गाली
तो अब मैंने सिर्फ़ उन्हीं को ऐसी छूट दे रखी है कि मुझसे इस तरीके से वो बात कर सकें।
हाँ।
बाकी मुझसे कोई इस तरीके से बात नहीं कर सकता।
बिल्कुल। तो आप बेसिकली मी टाइम होता है ना एक हर एक बंदे का अपना मी टाइम होता है, तो वो आपके मी टाइम के दोस्त हैं कि यार आजा यार, बैठते बहुत दिनों से ये जैसे कभी ट्रैवल करते हुए, इधर-उधर जाते हुए थक जाते हैं, तो कभी अपने शहर जाएँगे तो उसको ज़रूर बुलाएँगे कि आजा यार, बैठते हैं बात करेंगे।
जी। ऐसा कभी नहीं होता है कि मैं अपने शहर जाऊँ और अब मैं अपने शहर जाता हूँ तो मैं बहुत कम लोगों से मिलता हूँ, क्योंकि मेरी छँटनी बहुत अच्छी हुई क्योंकि मेरा वक़्त बहुत ही ज़्यादा बुरा था।
हाँ। अच्छा। हाँ, वो वाला।
तो वक़्त जितना ज़्यादा बुरा होता है ना, फ़िल्टर उतना स्ट्रॉन्ग हो जाता है।
बिल्कुल।
तो मैं वापस आने का मौका नहीं देता हूँ लोगों को।
हाँ।
ये आप मेरी कमी बोलिए या अच्छाई जो भी आप चाहें। मेरा मानना ये है कि वो फ़ितरत होती है और फ़ितरत नहीं बदलती।
हाँ। हुँ। अच्छा सर इन सबसे आपने क्या सीखा? मतलब ऐसा कुछ तो लर्निंग होगी ना जो आप चाहो कि आगे देखने वाली ऑडियंस या जो जो भी आपकी बुक के थ्रू क्योंकि बुरा टाइम बुरा टाइम भगवान करे ना आए लोगों के पास, लेकिन जिस टाइप की लर्निंग्स होती हैं वो उस बुरे टाइम का ही गोल्ड आउटपुट है।
जी। जी।
क्योंकि जब हमको घर वाले थप्पड़ मार के कुछ पढ़ाते हैं तो हमको वो थप्पड़ याद रहता है और वो पढ़ाई याद रहती है। हमें ये याद नहीं रहता कि हम क्या गलती कर रहे थे। पर जब हम निकल आते हैं फिर हमें समझ में आता है कि अरे यार गलत तो कर रहे थे इसीलिए गुस्सा आया होगा।
करेक्ट।
तो वो क्या लेसन्स थे जो अवॉइड करने हैं, क्या करना है लाइफ में जिसकी वजह से ना आए ऐसा?
हुँ। देखिए, बुरा समय हमेशा आपकी खुद की वजह से नहीं आता है राहुल। बुरा समय कई बार आपके इर्द-गिर्द के लोगों की वजह से भी आता है।
हुँ।
है ना? तो अ, बुरा वक़्त बुरे वक़्त जैसे आपका सुबह और शाम में कोई वश नहीं है।
वैसे आपका अच्छा समय और बुरा समय पे कोई वश नहीं। आप कुछ नहीं कर सकते, ना आप आने वाले वक्त को रोक सकते हैं, ना आप बुरे वक्त को जल्दी खत्म कर सकते हैं, ना आप अच्छे वक्त को लंबा खींच सकते हैं।
बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
आप जो कर सकते हैं ना, सिर्फ खुद पे कर सकते हैं।
जी।
और वो खुद पे आप ये कर सकते हैं कि आ, मैं अब मैं मुंबई में रहता हूँ और मुंबई लहरों का शहर भी है। लहरों ने ये सिखाया है कि जितनी बार लहर आती है, अगर आप समंदर में जा रहे हैं तो लहर बहुत जोर से आती है, तो वो ना आपको दो तीन कदम पीछे फेंक देती है।
हुँ।
आप फिर आगे चलते हैं, आप वही तीन कदम कवर करते हैं और दूसरी लहर आ जाती है, वो आपको फिर पीछे फेंक देती है।
बिल्कुल।
तो क्या होता है, और पैर के नीचे है रेत और पानी की ताकत, तो आप ऑलरेडी स्लो हैं और आपको ताकत ज्यादा लग रही है आगे बढ़ने में, और फिर लहर आपको पीछे कर दे रही है। लहरों से लड़ने का तरीका यह है कि जब लहर आए तो आपको अपना सर डुबा के पानी के अंदर चले जाना है। लहर आपके ऊपर से निकल जाती है, फिर आप उठते हैं, फिर आप तीन कदम और आगे जाते हैं, आप फिर बैठ जाते हैं कि लहर को निकल जाना है।
हुँ।
आप थकते कम हैं, आप लहरों से लड़ते नहीं हैं, और लहर आपको पीछे नहीं करती, क्योंकि आप उससे लड़ नहीं रहे हैं, तो वो भी आपको वहीं छोड़ देती जहां आप होते हैं।
हुँ।
तो बुरे वक्त से लड़ना नहीं होता है, बुरे वक्त को एक्सेप्ट करना होता है। ये जो बात है ना, मेरे साथ ही क्यों,
हुँ।
वो मैं आपके साथ नहीं, वो सबके साथ होगा। किसी के साथ हो चुका है, किसी के साथ होगा। रंग बदलते हैं परेशानियों के, सबके पास डिवोर्स नहीं होगा, सब सब अपने बेटे से दूर नहीं होंगे, लेकिन हम में से कई होंगे जो बहुत पहले अपने माँ बाप को खो चुके होंगे। कोविड में सब सब ने किसी ना किसी को खो दिया है ना। तो रंग बदलता है, लेकिन वो तकलीफ, उस तकलीफ को आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। आप जितने अच्छे से अपना खुद का चेहरा, मेरे चेहरे, मेरे आंख के ऊपर यहाँ पे एक छोटा सा तिल है, मैं उसको नहीं हटा सकता ना, वो रहेगा। आप जब मेरा चेहरा देखेंगे आपको उस वो तिल देखना पड़ेगा। तो I strongly believe that unless I will not accept my past gracefully, जब तक मैं अपने बीते वक्त को स्वीकार नहीं करूंगा, आप मुझे स्वीकार नहीं कर पाएंगे। तो first we just have to surrender and accept that this is my fate and this is my present. और तब आप ये सोचिए कि कैसे धीरे धीरे मैं अपने जीवन में आगे बढ़ूं, क्योंकि जब आप समंदर के अंदर पहुंच जाते हैं ना, ना राहुल, तो फिर लहरें नहीं आती है, लहरें सिर्फ समंदर के किनारे पे ही आती,
हुँ। बिल्कुल, बहुत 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 सुंदर एनालॉजी और बहुत अच्छा एग्जाम्पल। ये हमेशा ये इस टाइप के एग्जाम्पल एकदम हमेशा दिमाग में याद रहेंगे कि भैया देखो लड़ने की ज़रूरत नहीं है, एक्सेप्ट करो और आगे बढ़ो, क्योंकि ये टाइम तो निकल ही जाएगा।
निकल ही जाएगा।
अच्छा, अब हम आते हैं उन उसके बाद जैसे लाइफ बदली, आपने एक बहुत टफ, अ, एक्सपीरियंस झेला और अभी भी आप उस तलाश में है कि कंक्लूड हो जाए फाइनली। तो फिर उसके बाद ये अच्छी चीज़ें जो आनी शुरू हुई लाइफ में, जैसे ही आपकी बुक का ड्राफ्ट वर्जन कंप्लीट हुआ, आप कैसे फाइनलाइज करते गए, फिर कैसे पिच कर रहे थे, फिर आपका, आपका टी सीरीज़ के साथ कैसे कोलैबोरेशन हो रहा है, वो सब, वो सब न्यू अपॉर्चुनिटीज़ कैसे अनफोल्ड हो रही थी, आप, आप क्योंकि एफर्ट कर रहे थे, आपने रिकवर किया, तो ये पूरा प्रोसेस क्या था?
देखिए, जो सबसे अच्छी चीज़ मेरे साथ हुई 2014 के बाद, वो है वो लड़की जो अब मेरी पत्नी है। उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा संभाला, संवारा, मुझे बॉम्बे भेजा। मुझे चार शुरुआत के चार पाँच साल उन्होंने अकेले पाला है बॉम्बे, जबकि वो इंदौर में रहती थी।
आप मिले कैसे उनसे, उनको कुछ हम वो कर सकते हैं?
जी, तो आ, मेरी उनसे मुलाकात ऐसे हुई कि मेरी एक दोस्त मुझे समझा रही थी कि आर्ट ऑफ लिविंग का क्लासेस ले लो, और मैं बोल रहा था नहीं लूँगा।
अच्छा।
तो मेरी जो अभी प्रेजेंट जो वाइफ हैं, वो आर्ट ऑफ लिविंग में बड़े एडवांस कोर्सेज की हुई, तो मुझे उनसे इंट्रोड्यूस कराया गया ताकि वो मुझे ये समझा सकें कि आर्ट ऑफ लिविंग तुमको जाना चाहिए।
ठीक है। हम्म।
मैं अभी तक आर्ट ऑफ लिविंग नहीं गया हूँ,
हम्म, ठीक है।
लेकिन उनका मेरा साथ हम लोगों को जम गया और फिर हम समय साथ थोड़ा बिताए और उनको लगा कि यार ये ये व्यक्ति बुरा नहीं है, इसका इसकी परिस्थितियां, इसका समय अभी इसके अनुकूल नहीं है। The time is not favouring him, he is not a wrong person. So उन्होंने बोला कि I will stay with you, I will be with you. फिर वो वही मेरे जीवन में 2014 के बाद सबसे अच्छी चीज हुई है, and everything else has just followed it. तो वो जैसा जैसा बोलती गई मैं वैसा वैसा करता गया। उन्होंने बोला कहानी अच्छी है तो मैंने मान ली कि अच्छी है। उन्होंने बोला ये पब्लिश होनी चाहिए और आपको जाके वहाँ बॉम्बे में लोगों को सुनानी चाहिए, तो मैंने मान लिया कि सुनानी चाहिए। और उन्होंने बोला कि जाओ और सुनाओ, तो मैं जाके सुनाने लग गया, बिल्कुल मतलब आंख मूंद के, जो अंधभक्त नहीं बोलते,
हम्म।
तो वैसा होने लग गया। और मैं सब जगह कहानी सुनाता गया और एक जगह एक बार पहुंच के मैंने कहीं यही कहानी सुनाई। उस समय उस प्रोड्यूसर को वो नहीं चाहिए था। उस प्रोड्यूसर के अंडर जो व्यक्ति काम कर रहे थे वो बाद में ज्वाइन किया उन्होंने Dhoni Entertainment, और वहां पे ऐसी कोई अलग तरीके की कहानी ढूंढी जा रही थी। तो उनको दो साल पहले का Akshat Gupta याद था, उसकी कहानी याद थी। तो उन्होंने बुलाया, पूछा अभी भी है तुम्हारे पास? मैं बोला जी। बोले चलो सुनाओ, और वहां से एवरीथिंग चेंज्ड। टी सीरीज के साथ मेरी मुलाकात एक महानुभव की वजह से हुई थी, जो मेरी एक कहानी को डायरेक्ट करना चाहते थे। वो मुझे टी सीरीज लेके गए और टी सीरीज वालों को कहानी अच्छी लगी। अनफॉर्चुनेटली टी सीरीज वालों को उनका डायरेक्शन स्टाइल पसंद नहीं आया, तो उन्होंने मुझे साइन किया और उनको साइन नहीं किया। उसके बाद उनके दिमाग में, टी सीरीज वालों के दिमाग में एक और कहानी थी, थ्रिलर, और क्योंकि वो मेरी ये कहानी साइन कर चुके थे और सुन चुके थे मेरा style of thought and idea, तो उन, उनको ऐसा लगा कि he is the right person to develop the second story.
वहाँ से मुझे टी सीरीज़ की सेकंड फ़िल्म। जैसे ही Dhoni Entertainment ऑन बोर्ड आया तो पेंगुइन को पता चला कि ऐसा-ऐसा नेशनल न्यूज़ बन गया था मैं।
हुँ।
So I am also the first ever Indian author to have sold the visual rights of a trilogy before the launch and release of even a single part.
क्या बात है! क्या बात है!
हाँ, ये ये मेरे पास एक अ, रिकॉर्ड होल्डर हूँ मैं, इस मामले में।
हुँ।
तो जब वो हुआ तो फिर पेंगुइन आया कि यार we want to get collaborated.
हुँ।
फिर 7-8 महीना लगा, सब पेपर वर्क वगैरह हुआ और फिर आप वो किताब पढ़ रहे हैं।
बिल्कुल, तो जब हम ये सब आप कर रहे थे, धोनी मीडिया एंटरटेनमेंट के पास जा रहे थे या फिर उनके साथ, तो उस समय कुछ ऐसा था दिमाग में कि यार बन सकती है बात, नहीं बन सकती?
जी।
या फिर जब आप पहली कहानी पिच कर रहे थे या पहली बार सुना रहे थे तो क्या एनर्जी थी, क्या एग्रेशन था? क्योंकि मुझे लग ये रॉकस्टार मूवी देखी है आपने?
जी, जी।
तो रॉकस्टार मूवी में बोलता है ना कि हाँ, किस असली जो रॉकस्टार बनने के लिए दर्द होना चाहिए दिल में।
बहुत पसंद। जी।
तो ये कहीं न कहीं मुझे क्योंकि मैं उस एस्पेक्ट को तो नहीं अंडरलाइन करना चाहता कि आप सेपरेशन आपने सेपरेशन झेला और अभी भी झेल रहे हैं, लेकिन दर्द तो है ना दिल में। उस दर्द से जो कहानी निकली है, उस दर्द की वजह से जो जो एक आउटपुट आया है, वही इतना इम्पैक्टफुल है, वही इतना इम्पैक्टिंग है कि उसकी वजह से आप भी एक अ, रॉकस्टार बन चुके हो।
हुँ, हुँ। <chuckles> अ
तो और जो आप जाते हो, पिच करते हो, तो वो आपका कॉन्सर्ट है। आप उनको एक सुना रहे हो अपनी कहानी और देख रहे हो रिएक्शन उनके चेहरों पे।
जी।
तो पहली बार जब आप वो कहानी सुना रहे थे, पहली बार जब आप उनको बोल रहे थे कि ये वो ऐसा मेरा कैरेक्टर है, तो आप पूरा नैरेशन देते हो? कैसे करते हो?
अम, शुरुआत में मैं बहुत थोड़ा-सा शॉर्ट नैरेशन देता हूँ और जिन लोगों को और ये मेरे हर कहानी के साथ है।
हुँ।
ये जो कहानी है The Hidden Hindu इसका तीनों पार्ट सुनाने में एक बार फुल नैरेशन 9 घंटे लगते हैं। तो अ, उसके पहले मुझे श्योर होना पड़ता है कि मैं जिसको सुना रहा हूँ वो इतना सीरियस है कि वो बस उसको बस मज़ा आ रहा है।
सही बात है। हाँ। सही बात है, वो सुनने बैठा है बस।
मेरा समय खा के। हाँ, कि अरे बड़ बढ़िया कहानी चलो सुनाओ, ऐसा नहीं होना चाहिए।
<chuckles> हाँ।
पर हाँ, उसके बावजूद भी मैं कम से कम 100 बार इस पूरी कहानी को नैरेट कर चुका हूँ।
हुँ, वही ना। और क्योंकि जब हम नैरेट कर रहे होते हैं और जब हम पिच भी कर रहे होते हैं, तो हमें पता नहीं होता कि सामने वाला क्या बोलेगा और हमको तो बस अपना अपना पार्ट प्ले करना है, अपना रोल प्ले करना है कि एफर्ट पूरे करने हैं, बाकी भगवान के ऊपर है।
जी।
तो फिर आप धोनी धोनी जी से मिले होंगे, उनके प्रोडक्शन हाउस गए हैं, तो वो उस एक्सपीरियंस को शेयर करें, क्या रहा फिर?
जी।
क्योंकि आपने एक जगह सॉरी सॉरी रोकूँगा, आपने एक जगह बोला है कि मैं छोटी कहानी नहीं लिख सकता क्योंकि मुझे मुझसे नहीं होता ये एक के हीरो आया, हीरो ने ये किया, फिर अगले पल ये कर दिया।
यार
मैं आपने कुछ मारुति अ, व 800 का कुछ एक तर्क दिया था कि मैं ऐसा हाँ, ऐसा ऐसी कहानी नहीं लिख सकता जो मारुति 800 पर यार ये कुछ ऐसा ही था, तो आप बताओ उसके बारे में कुछ के
जी। नहीं, बात ये है कि मैं बंदिशों में कहानी नहीं लिख सकता।
हाँ।
कि आप लिखते वक़्त अगर आप मुझे बता देंगे कि देखो ये बजट है।
हुँ।
You know या अ, ये दायरा है।
हुँ।
मैं बोलता हूँ आप बनाते समय उसको जो करना है करिए।
सही बात है।
लेकिन मेरे राइटिंग में ना मेरे हीरो को चॉपर से या लिमोज़ीन से उतरने दीजिए।
सही बात है, और क्या।
है ना? मैंने आपको लिख के दे दिया, फिर आप उसमें लिमोजिन और चॉपर काट के मारुति 800 लिख दो, मेरे को कोई मतलब नहीं।
उम, हाँ। बिल
लेकिन मुझे आप पहले ये मत बताओ कि देखो ऐसा है, क्योंकि अगर आप राइटर की सोच गरीब कर दोगे तो आपकी पिक्चर गरीब ही बनेगी।
हुँ। <chuckles> सही बात है। और आजकल जिस हाँ, जिस तरह से माहौल चल रहा है उस समय राइट इस समय राइटर को ग- अमीर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हॉल में लोग आ नहीं रहे।
मेरा जी, मेरा
और जब
मैं अभी राहुल मैं एक दो इंटरव्यूज में कहीं-कहीं मैंने ये बात कही कि आप हम लोग ये समझ नहीं पा रहे हैं कि फिल्म्स जो है ना, वो कहानी कहने का विजुअल मीडियम है।
हुँ।
What is a film?
बिल्कुल।
Film is the visual medium of telling a story.
Hmm.
We are doing everything but not working on a good story.
hmm. Right, बिल्कुल।
तो आप अच्छी कहानी रखेंगे तो चीजें चलती हैं यार।
हुँ। तो ये धोनी वाले एक्सपीरियंस पे आते हैं जब आप मिले, सबसे पहली डील होगी शायद ये आपकी जो सबसे मतलब सबसे पहले जिस प्रोडक्शन हाउस ने हाँ बोला होगा या उसके टी-सीरीज़ ने बोला था पहले।
नहीं, टी सी टी सीरीज ने पहले।
फिर टी-सीरीज़ से बाद वहाँ अच्छा पहले टी-सीरीज़ वाले एक्सपीरियंस पे आते हैं, फिर वहाँ आप गए उनके डायरेक्श- डायरेक्टर के साथ, उन्होंने आपको तो साइन कर लिया, उनको नहीं करा। तो इस समय ऐसा फ़ील आती है जैसे बचपन में हमको ऐसा होता था 2 बच्चे जाते हैं, एक बच्चा प्राइज़ जीत के ले आता है, दूसरा बच्चा बोलता है यार मैंने ही तो तुझे बताया था, मेरा कुछ हुआ नहीं तेरे तेरे को प्राइज़ मिल गया। तो ऐसा कुछ आपस में रहते हैं क्या?
देखिए, हर तरीके के लोग हर जगह हैं, लेकिन थैंकफुली वो शख्स वैसे नहीं थे, क्योंकि जब ये साइनिंग की बात चली थी तो मैंने उनसे कहा था कि सर एक साथ साइन करेंगे।
हाँ। क्योंकि उन्होंने हाँ। अच्छा।
तो उन्होंने बहुत बड़ा दिल दिखा के कहा था कि नहीं अक्षत, एक साथ साइन नहीं करेंगे, मेरा होना होगा तो हो जाएगा, तुम्हारा हो रहा है तो होना चाहिए, मेरी वजह से तुम्हारा काम रुके ये अच्छी बात।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो मैंने जब साइन किया था और अकेले साइन किया था, तब तक एक पहली बात तो ये थी कि वो भी, उनका भी साइनिंग उस समय तक होने वाला था।
अच्छा।
ऐसा नहीं हुआ था कि तुमको ले रहे तुमको नहीं ले रहे, है ना।
अच्छा।
तो वो गए साथ में थे, वो भी साथ में रहा था। उन टी सीरीज ने पहले मुझे साइन किया और एमिकेबली मैंने पहले उनसे पूछा कि सर ऐसा हो रहा है, क्या करूं, रुकूं?
हुँ। हुँ, हुँ।
देखिए, आपका एथिक्स आपके साथ चलता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मैंने उनको अपनी तरफ से बोला था कि मैं रुक जाता हूँ,
हुँ।
आज हो रहा है उसके जगह पे 4-6 दिन बाद, हफ्ते भर बाद हो जाएगा। अब वो सीनियर आदमी वो बहुत काम कर चुके हैं।
हुँ। तो उन्हें पता चल जाता है।
नहीं, उनको ये था कि यार मैंने इतना काम किया हुआ है, इसका पहला है, ये हर दिन वेट कर रहा होगा कि यार मेरा एक फिल्म साइन हो जाए, मैंने बहुत काम किया हुआ है।
ओह! वैसे, हाँ। <chuckles> सही बात है सही बात है।
तो उन्होंने बोला देखा देख तेरे लिए पहला है, तू अंदर से चाह रहा होगा तुरंत हो जाए, मेरे लिए मत रुक, गो अहेड।
हुँ, हुँ, हुँ।
मैं बोला सर बाद में चीजें बदल गई तो?
हुँ।
तो बोले बदल गई तो मेरी किस्मत, तेरे को दोष नहीं दूंगा।
सही बात है।
तो मैं, मैं दोष मुक्त होके मैं जाके साइन किया था।
बहुत बढ़िया। और फिर उसके बाद हमारे यहाँ धोनी प्रोडक्शन जो भी Dhoni Entertainment उनका प्रोडक्शन हाउस है वहाँ गए, फिर वो भी मतलब टाइम तो लगा ही होगा इन दोनों स- इन दोनों इवेंट्स के बीच में 1-2 महीने का गैप होगा ऑलमोस्ट।
नहीं ज्यादा था, तीन चार छह, छह, छह महीने लगभग का फर्क।
ज़्यादा? हाँ।
तो फिर उधर उन्होंने सेलेक्ट कर लिया। फिर वहाँ का प्रोसेस क्या चला कैसे चला? जैसे आपने बताया वहाँ पर आपके ऑलरेडी नोन थे।
प्रोसेस राहुल अ, सारे ही प्रोडक्शन हाउसेस का प्रोसेस लगभग एक जैसा होता है, बड़े सारे लेयर्स लेवल्स होते हैं।
हुँ।
तो पहले बिल्कुल कुछ इंटर्न्स जैसे लोग होते हैं हर जगह, है ना?
हुँ, हुँ।
मतलब क्या है ना कि इन लोग सब लोग इतने बड़े लोग हैं, इनके इनका समय इतना कीमती है कि हर किसी को बैठ के प्राइमा फेसी सुन नहीं सकते या हर किसी की स्क्रिप्ट पढ़ेंगे।
हुँ। सही बात है।
आप सोचो, <clears throat> बहुत लोग शिकायत करते हैं, मैं भी करता था कि इंडस्ट्री में कोई स्क्रिप्ट पढ़ता ही नहीं, सबको सुनना होता है। जैसे जैसे मैं पुराना होता गया मेरे को समझ में आया कि अगर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हर स्क्रिप्ट पढ़ने लगेंगे तो वो उनका जो काम है वो कब करेंगे?
हुँ।
<clears throat> क्योंकि स्क्रिप्ट तो ऐसे आती है ना, इतनी इतनी, उसका कोई अंत नहीं है। तो वो क्या करते हैं कि अपना समय बचाने के लिए अपने अंडर लोग रखते हैं।
हुँ।
तो पहले एक सेट ऑफ पीपल सुनते हैं, अगर उनको अच्छा लगता है तो वो अ, 10 कहानी में से 3 कहानी को फिल्टर करके ऊपर भेजते हैं।
ठीक।
फिर सेकंड लेवल ऑफ पीपल सुनते हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको, और उसमें से उन, वो एक और कट कर देते, बोले 2 ही भेजो ऊपर।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो फिर फाइनली 1 या 2 कहानी ऊपर पहुंचती है, जो तब तक आपको पता होता है कि ये तो हो गया अपना काम।
हुँ।
मतलब अपन रेस में 10 से शुरू हुए थे, अब 2 ही हैं तो सेकंड तो आ ही जाएंगे,
आ ही जाएँगे, हाँ।
ऐसे वाले थॉट के साथ हम आगे बढ़ते हैं। रही बात पहला पहला एक्सपीरियंस कैसे था राहुल, मैं ना इतना रॉक बॉटम टच करके पहुंचा था ना बॉम्बे कि आ, मैं तो सांस भी लेता हूं तो वो भी मेरे लिए बोनस है,
सही बात है।
है ना? तो जिसके पास जिसके पास कुछ भी नहीं है उसको तो आप कुछ भी दे दोगे तो उसकी तो दिवाली हो जाएगी ना।
बहुत गहरी बात है लेकिन सही बात है। हुँ।
तो मैं हर दिन वैसे ही रहता हूँ मुस्कुराता हुआ कि भाई अगर उस, उस अटेम्प्ट के बाद मैं बच गया हूँ तो बाकी का पूरा लाइफ ही बोनस है। तो कितना भी बुरा होगा अगर दिख रहा है और मैं जिंदा हूँ तो मेरा, मेरे लिए तो अच्छा ही है।